नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ना, वो उन महिलाओं के लिए है जिनकी अभी-अभी डिलीवरी हुई है, चाहे वो नॉर्मल डिलीवरी हुई है या सी सेक्शन से हुई है, और जो अभी-अभी माँ बनी है, उनका न्यू बॉर्न बेबी उनके जीवन में आया है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आपको जो अभी-अभी माँ बनी है उन महिलाओं के लिए कुछ ऐसे टिप्स लेकर आई हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, ऐसा तो है नहीं है कि सभी गर्भवती महिलाओं के पास उनके बुजुर्ग महिलाएं जैसे कि दादी नानी है, मम्मी है, सास है, सब लोग हैं। कई ऐसे लोग भी हैं, कई ऐसी महिलाएं भी हैं जो कि अलग रहती हैं या फिर जॉब पर रहती हैं और जहां पर उनके आसपास उनका कोई भी रिलेटिव नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में उन्हें अपने न्यू बॉर्न बेबी की केयर कैसे करनी चाहिए, कैसे उन्हें अपने नवजात शिशु को देखभाल करनी चाहिए जिससे कि उसे बहुत सारी बीमारियों से बचाया जा सके। और अभी जैसे सर्दी आ गई है तो सर्दी से बचाने के लिए उन्हें अपने नवजात शिशु की केयर कैसे करनी है, इन सारी बातों को आज के वीडियो हम डिटेल से जानने वाले हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, जैसे कि अभी एकदम से मौसम बदला है और इस टाइम आपकी डिलीवरी हुई है, तो बदलते मौसम का सबसे पहला जो असर होता है वो छोटे बच्चों पर ही होता है, और खास करके जो बच्चे अभी 0 से 3 या 6 महीने के हैं। और ऐसे में अगर आप पहली बार माँ बनी हैं और आपके आसपास आपका कोई भी फैमिली मेंबर नहीं है, कोई भी रिलेटिव नहीं है, तो ऐसे में आपको अपने बच्चे की बहुत ज्यादा केयर करने की जरूरत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि इन सर्दियों से बचाने के लिए, ठंड से बचाने के लिए नवजात शिशु की केयर कैसे करनी चाहिए, उसे बीमारियों से कैसे बचाया जाए और उसे खांसी, जुकाम, इन सारी चीजों से, संक्रमण होने से, फ्लू होने से कैसे बचाया जाए, इन सारी बातों को आज के वीडियो हम जानने वाले हैं। इसीलिए फ्रेंड्स, अगर आप भी अभी-अभी माँ बनी है और आप भी जानना चाहती हैं कि आपको इस सर्दी में अपने बच्चे की केयर कैसे करनी चाहिए, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, वैसे तो ये बात आपको भी पता होगा कि जैसे ही सर्दियां शुरू होती हैं, यानी कि ठंड का मौसम शुरू होता है, तो संक्रामक बीमारियों के फैलने का खतरा भी और भी ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि ठंडे मौसम में वायरस और बैक्टीरिया काफी तेजी से बढ़ने लग जाते हैं और जिसका सीधा असर छोटे बच्चों पर होता है, क्योंकि छोटे बच्चों की जो इम्यूनिटी लेवल होता है वो बहुत ही ज्यादा स्लो होता है, बहुत ही कम होता है, जिससे वो जल्दी जल्दी बीमार होना शुरू हो जाते हैं। सबसे पहला काम, आपको अपने बच्चे को बहुत ज्यादा कपड़े नहीं पहनाने। जी हाँ फ्रेंड्स, जो पेरेंट्स अभी पहली बार माँ पापा बने हैं तो वो सोचते हैं कि सर्दी से बचाने के लिए अपने बच्चे को जरूरत से ज्यादा कपड़े पहना दें, जिससे कि हमारे बच्चे को सर्दी नहीं हो, सर्दी नहीं हो, खांसी जुकाम नहीं हो, इन सारी चीज़ों से बचाने के लिए आप अपने बच्चे को बहुत ज़्यादा कपड़े पहना देते हो। लेकिन फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा कपड़े पहनाने से आप अपने बच्चे को सर्दी से तो बचा लेते हैं, लेकिन कपड़ों की गर्मी से एक तो आपका बच्चा बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल हो जाता है, दूसरा उसको सांस लेने में भी काफ़ी दिक्कत होती है। दूसरा तरीका है गुनगुने तेल से मालिश करें। जी हाँ फ्रेंड्स, इन सर्दियों में वैसे तो आपको पता ही होगा कि छोटे बच्चे को जल्दी जल्दी नहीं नहलाना चाहिए, लेकिन अगर आप अपने बच्चे को चार से पाँच दिन में या एक सप्ताह में नहलाते हो तो नहलाने के बाद आपको अपने बच्चे को अच्छे से टॉवेल से पोंछ लेना है और इसके बाद आपको अपने बच्चे की गुनगुने तेल से हल्के हाथ से हाथ पैरों की और पूरी बॉडी की मालिश करनी है। इसके लिए आप कोकोनट ऑयल का, सरसों के तेल का, ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स याद रखें कि छोटे बच्चों की जो त्वचा होती है ना, वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होती है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है। इसीलिए अपने बच्चे की मालिश करने के लिए आप मार्केट में अवेलेबल किसी भी तरह के केमिकल युक्त तेल का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हार्श होते हैं और इनसे आपके बच्चे की जो स्किन है वो डैमेज हो सकती है। इसीलिए कोशिश करें कि आप अपने बच्चे की जो मालिश है वो बादाम के तेल से, नारियल के तेल से, सरसों के तेल से या ऑलिव ऑयल से ही करें। तीसरा है ज़्यादा गर्म पानी से ना नहलाएं। जी हाँ फ्रेंड्स, वैसे तो सर्दी के मौसम में गर्म पानी से नहाना काफ़ी अच्छा लगता है और फायदेमंद भी होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सर्दी भले ही हो लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म पानी से अगर आप अपने बच्चे को नहलाते हो या आप खुद भी नहाते हो तो इससे आपकी जो स्किन है उसकी नमी गायब हो जाती है, आपकी स्किन रूखी सूखी हो जाती है, बेजान सी हो जाती है, रेशे जाना शुरू हो जाते हैं, दरारें हो जाती हैं। इसीलिए कोशिश करें कि सर्दी के मौसम में आप अपने नवजात शिशु को हल्के गुनगुने पानी से ही नहलाएं। चौथा तरीका है नेजल ड्रॉप्स। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप अभी अभी माँ बनी है और अभी जैसे सर्दियां शुरू हो गई हैं तो इस दौरान आपके बच्चे को सांस लेने में कई बार दिक्कत होने लग जाती है। और जैसे कि अभी हम दिल्ली में हैं तो दिल्ली में तो इतना ज़्यादा पॉल्यूशन है कि नॉर्मली हम लोगों को भी, यानी जो बड़े लोग हैं उनको भी सांस लेने में दिक्कत होने लग जाती है, तो बच्चों की तो बात ही क्या है। तो अगर आप ऐसे कोई मेट्रो सिटी में रह रहे हैं जहाँ पर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है और आप अभी अभी माँ बनी है, तो आप अपने साथ नेजल ड्रॉप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद अपने पास 24 आवर्स रखें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपके बच्चे को रात में सांस नहीं आती है या फिर सांस लेने में दिक्कत होती है, तो आप नेजल ड्रॉप को उसकी नाक में डालकर इससे उसे आराम दिला सकते हैं। पांचवी बात, ठंडी चीजें ना खाएं और खिलाएं। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि अभी आपका बच्चा बहुत ही छोटा है, वो बाहर की चीजें कोई नहीं खाता या घर पर बनी हुई कोई भी चीज नहीं खाता, लेकिन वो आपका दूध पीता है, तो इसीलिए कोशिश करें कि सर्दी के मौसम में आप ठंडी चीजें बिल्कुल भी ना खाएं। ठंडी चीजें यानी कि फ्रिज में रखी हुई चीजें भी ना खाएं और बाहर एकदम से ठंडी चीजें भी ना खाएं, क्योंकि इससे आपके बच्चे को निमोनिया, सर्दी, जुकाम होने का खतरा बना रहता है।
छठवीं चीज, धूप है बहुत जरूरी। जी हाँ फ्रेंड्स, ऐसा तो आपने भी देखा होगा कि भले ही आपकी नॉर्मल डिलीवरी हुई है या सी सेक्शन से हुई है, तो डॉक्टर्स भी आजकल आपके बच्चे को जैसे ही होता है तो उसके बाद धूप दिखाना जरूरी समझते हैं और दिखाते भी हैं। ऐसा मेरे बच्चे के साथ भी हुआ था कि मेरा जो बच्चा है वो सी सेक्शन से हुआ था, तो उसको जब उसकी रिपोर्ट्स आई थी तो उसमें थोड़ा सा पीलिया था, तो पीलिया से बचाने के लिए नवजात शिशु को डॉक्टर भी धूप दिखाने के लिए बोलते हैं। इसीलिए फ्रेंड्स, अगर आप भी हॉस्पिटल से अभी घर आ गई हैं तो आप कोशिश कीजिए कि सुबह की धूप जिसमें विटामिन डी बहुत ज्यादा मात्रा में होती है, तो इस दौरान आप अपने बच्चे को 10 से 15 मिनट के लिए धूप में जरूर लिटाएं। इससे आपके बच्चे, एक तो आपके बच्चे को गर्माहट मिलेगी, वो हाथ पैर चलाना भी सीखेगा और इससे विटामिन डी की कमी की भी पूर्ति हो जाएगी। इसीलिए फ्रेंड्स, अगर आप हाल ही में माँ बनी है तो इन सारी बातों का बहुत ज्यादा ख्याल रखें। इन बातों का ख्याल रखने से एक तो आप भी पूरी तरह से सेफ रहेंगी और आप अपने बच्चे का ख्याल भी अच्छे तरीके से रख पाएंगी। अगर ये वीडियो देखने के बाद आपको अपने लिए थोड़ा बहुत भी यूजफुल लगता है, पसंद आता है, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।